हेलो फ्रेंड्स आज हम लोग इस वीडियो की अंदर कवर करेंगे सी के और जी एम के बीच में जो अगला टीटन का मैच होने वाला है इस वीडियो के अंदर दोनों हे टीमों के पूरी इंफॉर्मेशन में आपको देने वाला हूँ बैटिंग ओडर के साथ कौन से प्लेयर आपको उपन करते हुए दिखेंगे कौन से प्लेयर फॉर्स टाउन पर खिलेंगे सारे प्लेयर्स का बैटिंग ओडर के साथ भाईयों मैं आपको बताऊंगा कि कौन से बोलर दोवर तक complete गिंदबाजी करेंगे और किसी आप captaincy wise captaincy के लिए आप इस match के अंदर try कर सकते हो सारी important जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ तो एक बार इस वीडियो को अंतक जरू वाज करना भाई हो ताकि जितने भी important जानकारी इस match related आपको मिल पाए और आप इस match के अंदर बहतर से बहतर grand league और small league team आप बना पाओ लेकिन इससे पहले एक छोटी स request भाई हो अगर आप चैनल पर पहली बार visit कर रहे हैं तो चैनल को एक बार subscribe जरू कर लेना इस वीडियो के नीचे जो आपको subscribe का बटन दिख रहा होगा दोस्तों इस पे एक बार click कर देना है साथ साथ यहां पी जो bell icon बना होगा इस पे click करने के बाद आपको all का option देखने को मिलेगा इसको भी एक बार select जरू कर लेना ताकि आने वाले T10 और T20 matches का आपको इसी प्रकार video और information मिलता रहेगा दोस्तों अगर आपको हमारा बतायागा एक पसंद आता है तो वीडियो को एक बार like जरू कर देना दोस्तों आपका एक like से में काफी motivation मिलता है तो हमें like करके support जरू करना और सबसे जरूरी बात है कि हमारे टेलेग्राम ग्रूप को जोइन कर ले देखो यहाँ पे आपको एक arrow का बटन दिखरा होगा दोस्तों जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो हमारे टेलेग्राम ग्रूप का लिंक आपके सामने सो हो जाएगा इस ग्रूप में जोइन करना जरूरी है दोस्तों ग्राउंड वही रहागा पुर्दकल ग्राउंड पर यह मुकाबला होगा और यहाँ का पीच कंडिसन की बात करते दोस्तों तो यहाँ पे बल्लेबाजो के लिए काफी बढ़ी है ग्राउंड है बैट्समेन को अगर आप देखेंगे तो काफी बढ़ी आफायदा होता है इस ग्राउंड पर बाकि कुछ बॉलर्स ऐसे हैं जो कंटिन्यू विकेट्स निकाल रहे हैं ख़णी के टीम ने चेज कर लिया था यहाँ पर देख सकते हैं कि एम के टीम वाफस रॉज की हैं बाकि यहाँ पर आप देखोगे दूस्तों बैटिंग ओडर के बारे में जुनेद खान जो कि इनका कैप्टेंसी के लिए सबसे बहतरी इन सबसे ज़्यादा सेलेक्शन है, रिजन क्या है देखलो आप यहाँ पे डिक है, आपन करते हैं, पहले मैच के अंदर 34 रन बनाए थे एक विकेट निकाला था, फिर हैंपे 14 रन इसमें कोई विकेट ने मिला, फिर 1 रन प्लस एक विकेट, फिर 2 रन प्लस दो विकेट, ओवरल इनका रिकॉडड दिखोगे दोस्तों बहुत सांधर है, और बहुत बढ़ी आपन भी करते हैं, प्लस आपको दो वर गिंद बाज यह भी आपके लिए important रहेगा, विकास कुमार फर्स्ट आउन पे खेलेंगे, पहले मेच कंदर 31 run, फिर यह पे 0 run, फिर यह पे 17 run, फिर यह पे 7 run score करा है, टीम का फर्स्ट आउन पे यह भी खेलेंगे भाईयों, बाकि गुरजीत सिंग थर्ड आउन पे खेलेंगे, पहले मेच कंदर 7 run, कोई विकेट ने मिला, फिर यह पे 3 run, इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं, गरी शिंग 4th run पे खेलेंगे, इनका record कुछ खास नहीं, तो आप इनको आवड कर सकते हैं, दूस्तों यहाँ पे आगर redhead की बात करेंगे, तो पहले मेच कंदर 3 विकेट, फिर यह थे, लेकिन 3 विकेट निकाला तब बॉलिंग से, और लाश्ट मेच के अंदर भी 2 विकेट निकाले हैं, मैं आपको बता दूँ कि गाईज, यह complete आपको 2 वर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, और हर एक मेचस के अंदर इनको विकेट मिला है, ठीक है, तो इनको अपन यह दोस्तों, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों कर लेते हैं, यह इंपोर्टन रहेगा, और इन्हें अपने टीम के अंदर जरूर से जरूर रहे करना, अमीत कुमार पहले मेच के अंदर एक विकेट निकाला है, दूसरे मेच के अंदर फ्लॉप रहा है, यह बॉलिंग कर पहले मेच के अंदर 17 रन प्लस एक विकेट, फिर यह थर्ड डाउन पर खेलते हुए 15 रन बनायत, इसमें तीन विकेट निकाले हैं, तो यह भी खिलाडी जो रवी जाको जो यह खिलाडी जो है दूस्तों, बहुत सांदर रहेगा, इनको अगर आप चाहें तो आप और को देखते हुए प्लेयर्स को अपने टीम के अंदर ट्राइ करते हुए चलो गाईज, लेकिन वही जी एम की बात करते हैं, तो यहाँ पे जो है दूस्तों, इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं देख सकते हैं तक बैटिंग बॉलिंग नहीं करा है, आप इनको आवड कर सुनिल कुमार, यह दूस्तों इनका रिकॉर्ड तना बैटर नहीं है, तो आप इनको भी आवड कर सकते हैं, अंकुष कुमार की बात करेंगे तो फर्स रॉन पर खेलेंगे, पहले मैच के अंदर 16 रन बनाये थे, कोई विकेट नहीं मिला था, 18 रन खर्च के तो दूस्तों यहाँ पर, फिर यहाँ पर दूस्तों फर्स रन पर खेलते हुए, नौर रन मिला थे, इसमें यहाँ पर देख सकते हैं, एक विकेट निकाला है, बल्ले बॉलिंग से भी काफ़े बढ़िया विकेट निकालें, बाइस रन खर्च करते हुए, फिर थर्ड डाउन पर खेलेत नितिन कमभोज की बात करेंगे, थर्ड डाउन पर खेलेंगे, पहले मेच के अंदर दो रन प्लस एक विकेट, फिर एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा था मेच के अंदर दोस्तों, अमंदीप की बात करेंगे, दोस्तों ओपन करेंगे, पहले मेच के अंदर जीरो रन फिर य पहले मेच के अंदर 6 रन प्लस 2 विकट फिर 19 प्लस 1 विकट फिर पॉच प्लस 1 विकट एंदर लास्ट मेच के अंदर कोई विकट नहीं मिला है लेकिन ये जो खिलाड़ी दूस्त बैटिंग भी करेंगे साथ इसापको बॉलिंग भी करते विए नजर आएंगे इनको अपने टीम के अंदर जरूर से जरूर ट्राय करना दोस्तो अगर आप चाहें तो इनको भी कैप्टेंसी वाइस कैप्टेंसी के लिए ले सकते हैं बाकि देवेंदर मेला की बात करेंगे दोस्तो ये जरूर पिक करना है आपको भी जए प्रकास ये दोस्तो छे नमर पर खेलने के लिए आते हैं पहले मेच के अंदर एक रन बनाये थे वो एक विकेट निकाले थे यहाँ पर आप देखो कि दो वर के गेंदबाजी मिनों ने नहीं है लेकिन बॉलिंग जो हैना बहुत संदर करते हैं खेяж हैं जो ये कमल सरमा पहले मेच के अंदर आट रन खर्च करते हुए दोस्तों इन्हों इन्हों ने एक विकेट निकाला था फिर याप fifteen खर्च करते हुए एक विकेट निकाले हैं ध्यान रखना ये भी बॉलिंग करते हैं दो ही मैचेस खेला है लेकिन बॉलिंग सभी तक विकेट काफी बढ़िया निकाले हैं तो ये CK और GAM का खेले गए 4-4 मैचेस का सारे रेकॉर्ड है भाईयों अभी तक जो इस स्रीज में देखो ज्यादा पुराना रिकॉर्ड दिखा के और आपको देखे भी कुछ खास फायदा होने वाला नहीं है और इस वज़े से मैं आपको कहता हूँ कि करेंट स्रीज को आफ फॉलो करो जो अभी चल रहा है बैटिंग ओर पर फोकस करना प्लियर्स का फॉर्म पर पता चल प्लियर्स को फॉलो कर तो आप खुद भी टीम बना सकते हैं तो सुरुवात करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से तो के गोलिया बेस्ट रहने वाले हैं जो कि जी एम के टीम के तरफ से ये टीम के आपको टॉप टॉपर पर बल्ले बाजी करते हुए दिखेंगे जी जी मैंने तीन इंपोर्टन बैट्समन को लिए रखा है जिसमें से एम सिंग और यहां पर दोस्तो कोगर बहुत सांदर इंपोर्टन रहने वाला है और मैं एक कुमार को ट्राइ करूँगा इनका रिकॉर्ड बहुत सूप है दोस्तो जी एम के टीम के तरफ से बहुत गंदर तो मैं तीनों को ट्राइ करने वाला हूँ बाकी का रिकॉर्ड अगर आप देखेंगे तो आपने देखा है भी कुमार यह भी अच्छा प्लेर अगर आप चाहाए तो डिफ्रेंशियल पिक के तौर पे अगर आप लेना चाहते हैं तो इन्हीं आप ले सकते हैं और दूस्तों मैंने तीन इंपॉर्टन डोलनर को ले रखा है जेखान यह बेश्ट राने वाले है जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे यहाँ पर दूस्तों मैं इनको भी कैफ्टेंसी के लिए सांदर बताया है यह दोनों के दोनों बहुत सूपब रहने वाला है बा तो दोस्तों यहां पर जेख खान को मैंने कैप्टेंसी के लिए ले रखा है और वाइस के लिए मैं एक उमार के साथ जाता हूं याद रखना अगर आप चाहें तो आरजाको को भी ट्राय कर सकते हैं इनका भी रिकॉर्ड सांदार है ठीक है तो दोस्तों यह मेरे साइट से ट झाल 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 झाल